नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
जे एम एम की केंद्रीय समिति की बैठक, शिबू सोरेन और सीएम Hemant करेंगे बैठक की अध्यक्षता। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय समिति की अहम बैठक सात अक्टूबर को होने वाली है। Ranchi में आयोजित होने वाली इस बैठक की अध्यक्षता पार्टी सुप्रीमो शिबू सोरेन, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन करेंगे। बैठक के दौरान पार्टी दो हज़ार चौबीस के चुनाव पर रणनीति बनाई जाएगी, साथ ही पार्टी के संगठनात्मक मुद्दे पर भी चर्चा की जाएगी। बैठक को लेकर पार्टी के नेता मुश्ताक आलम का कहना है कि बैठक में पार्टी के सभी मंत्री, सांसद, विधायक, जिला अध्यक्ष, प्रखंड अध्यक्ष शामिल होने वाले हैं। बैठक के दौरान सरकार की ओर से चलाई जा रही कल्याणकारी योजनाओं पर भी चर्चा की जाएगी। इसके साथ ही बैठक में Jharkhand के मौजूदा सियासी हालातों पर भी चर्चा की जाएगी, साथ ही सियासी चुनौतियों पर भी चर्चा हो सकती है। बैठक को लेकर जे एम एम के केंद्रीय समिति के सदस्य विनोद पांडे ने पत्र जारी किया है, जिसमें पदाधिकारियों, प्रखंड अध्यक्ष, प्रखंड सचिव को उपस्थित रहने के लिए कहा गया है। Jharkhand में ठेका श्रमिकों का बढ़ा वी डी ए। Jharkhand सरकार ने ठेका श्रमिकों के लिए परिवर्तनशील महंगाई भत्ता में वृद्धि की है। इससे अब ठेका श्रमिकों को न्यूनतम दस हज़ार चार सौ बाईस रुपये मासिक मजदूरी देय होगी। यह वृद्धि एक अक्टूबर से लागू होगी। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। उधर मजदूर संगठनों ने सीएम Hemant सरकार के इस फैसले का स्वागत किया है, इसे राहत भरा कदम बताया। इसके तहत अकुशल, अर्धकुशल, कुशल तथा अतिकुशल चारों श्रेणी के श्रमिकों के लिए परिवर्तनशील महंगाई भत्ता के साथ साथ न्यूनतम मासिक मजदूरी भी तय कर दी गई है। अकुशल श्रमिकों को अठारह सौ पचास रुपये वी डी ए के साथ दस हज़ार चार सौ बाईस रुपये मासिक मजदूरी देय होगी। इसी तरह अर्धकुशल श्रमिकों को उन्नीस सौ अड़तीस रुपये वी डी ए सहित दस हज़ार नौ सौ पंद्रह रुपये मासिक मजदूरी, वहीं कुशल श्रमिकों का पच्चीस सौ छिहत्तर रुपये वी डी ए सहित चौदह हज़ार पाँच सौ ग्यारह रुपये तथा अति कुशल श्रमिकों को उनतीस सौ बावन रुपये वी डी ए सहित सोलह हज़ार छः सौ अट्ठाईस रुपये मासिक मजदूरी देय होगी। Jharkhand शिक्षक नियुक्ति में पच्चीस प्रतिशत पद आरक्षित। Jharkhand सरकार ने प्लस टू हाई स्कूलों के लिए इकतीस सौ बीस स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति में पच्चीस प्रतिशत पद हाई स्कूल शिक्षकों के लिए आरक्षित किए हैं, लेकिन आयु सीमा में छूट नहीं मिलने से बड़ी संख्या में शिक्षक स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा दो हज़ार बाईस में शामिल होने से वंचित हो रहे हैं, क्योंकि कार्यरत शिक्षकों के लिए भी इस परीक्षा में शामिल होने के लिए अधिकतम आयु सीमा वही रखी गई है जो सीधी भर्ती के अभ्यर्थियों के लिए रखी गई है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस प्रतियोगिता परीक्षा में शामिल होने के लिए सामान्य श्रेणी के अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा चालीस वर्ष निर्धारित की है।
Jharkhand में पेट्रोल सब्सिडी का लाभ उठाए। Jharkhand में गरीबों को पेट्रोल खरीदने पर आर्थिक सहयोग देने से संबंधित हेमंत सोरेन सरकार की महत्वाकांक्षी योजना अफवाहों की भेंट चढ़ गई है। योजना के तहत लाभुकों की संख्या बढ़ाने की बजाय घटती ही जा रही है। पूर्व में जहां एक लाख पंद्रह हजार लाभुकों ने इस योजना का लाभ उठाया था, वहीं इसकी संख्या अब आधे के करीब हो गई है। गरीबी रेखा के नीचे बसर करने वाले लोगों के बीच यह धारणा तेजी से फैली है कि अगर वे खुद के पास दोपहिया वाहन होने का प्रमाण देते हैं तो उन्हें गरीबी रेखा की कैटेगरी से बाहर कर दिया जाएगा। राज्य सरकार की अन्य योजनाओं का लाभ नहीं मिलेगा। इधर इस मामले की जानकारी मिलने के बाद खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने नए सिरे से कोशिशें शुरू करने के निर्देश दिए, लेकिन हेमंत सोरेन सरकार पर संकट के बादल मंडराते देखकर अधिकारियों ने इस मामले में कोई खास रुचि नहीं दिखाई। Jharkhand में बदल सकती है सियासी तस्वीर। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक शुक्रवार को बुलाई गई है। एक वर्ष के अंतराल पर हो रही इस महत्वपूर्ण बैठक में सरकार और संगठन के बीच बेहतर समन्वय की पहल होगी। इसे Jharkhand मुक्ति मोर्चा की चुनावी तैयारी से जोड़कर भी देखा जा रहा है। बैठक में केंद्रीय समिति के सदस्यों के अलावा सभी जिला अध्यक्षों, सचिवों, प्रखंड अध्यक्षों और प्रखंड सचिवों को भी उपस्थित रहने का निर्देश दिया गया है। मालूम हो कि हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता पर अभी तक राज्यपाल रमेश बैस ने चुनाव आयोग का फैसला सार्वजनिक नहीं किया है। राज्यपाल कभी भी फैसला सार्वजनिक कर सकते हैं। झामुमो को आशंका है कि कभी भी Jharkhand में सियासी तूफान खड़ा हो सकता है। ऐसे में इससे निपटने के लिए प्लानिंग जरूरी है। विधवा से सामूहिक दुष्कर्म मामले में I R B जवान गिरफ्तार। लातेहार में आदिवासी अधेड़ विधवा के साथ सामूहिक दुष्कर्म करने वाले I R B के दोनों जवान को गिरफ्तार कर लिया गया है। इनकी हैवानियत की कहानी सुनकर हर कोई दंग है। आरोपितों ने न सिर्फ महिला के साथ सामूहिक दुष्कर्म किया बल्कि उसके प्राइवेट पार्ट पर लात मारकर गंभीर रूप से जख्मी भी कर दिया है। यही वजह है कि महिला की हालात ज़्यादा खराब है। वह जिंदगी और मौत से अस्पताल में जूझ रही है। उसके प्राइवेट पार्ट गंभीर रूप से चोटिल हैं, लगातार खून बह रहा है। टिकट खिड़की में नहीं दिखा उत्साह, ऑनलाइन बिक्री ज़्यादा। Ranchi के जे एस सी स्टेडियम में नौ अक्टूबर को भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच वनडे मैच होगा। मैच को लेकर टिकटों की बिक्री गुरुवार को शुरू हुई है। हालांकि टिकट खिड़की पर इस बार पहले की तरह उत्साह नजर नहीं आया। स्टेडियम के वेस्ट गेट के पास बने छह काउंटरों में इस बार न तो लंबी कतार थी और न ही दिन भर टिकटों की खरीदारी होती रही। इस बार पुलिस बल के जवानों को भी ज़्यादा मशक्कत नहीं करनी पड़ी। इस पर Jharkhand राज्य क्रिकेट एसोसिएशन का कहना है कि पहले दिन ऑनलाइन माध्यम से टिकटों की बिक्री अच्छी खासी हुई है। जे एस सी ए सचिव देवाशीष चक्रवर्ती के अनुसार सुबह के सत्र में मौसम साफ होने के बाद काउंटर से भी तीन सौ पचास से चार सौ टिकट बिके हैं।
पीएम किसान योजना की बारहवीं किस्त दीपावली से पहले। पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत देश के करोड़ों किसान लंबे समय से बारहवीं किस्त का इंतजार कर रहे हैं। यह लंबा इंतजार किसानों के लिए खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है, जिसके कारण किसान निराश हैं। जानकारी के अनुसार कहा जा रहा है कि केंद्र सरकार अक्टूबर महीने में दीपावली से पहले तक किसानों के खाते में बारहवीं किस्त की राशि ट्रांसफर कर देगी। हालांकि यह राशि किसानों के खाते में सितंबर महीने में ही आने वाली थी, लेकिन भूलेखों के सत्यापन की वजह से इसके जारी होने में देरी हो रही है। बता दें कि अब तक किसानों के खाते में पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ग्यारहवीं किस्त ट्रांसफर की जा चुकी है। सीएम Hemant परिवार संग खूंटी के पेरवाघाट जलप्रपात पहुंचे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन गुरुवार को परिवार संग खूंटी जिला अंतर्गत तोरपा प्रखंड के पेरवाघाट जलप्रपात पहुंचे। यहां उन्होंने प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लिया। इस दौरान उन्होंने यहां उपलब्ध सुविधा को देखकर अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। अपने व्यस्त कार्यक्रम के बीच कुछ समय निकालकर पेरवाघाट पहुंचे सीएम ने यहां के अद्भुत नज़ारे को देखा। इस जलप्रपात सालों भर पानी से लबालब रहता है। फटका पंचायत में छाता नदी पर स्पष्ट जल प्रवाह के साथ एक सुंदर झरना भी गिरता है। आकलन परीक्षा में आवेदन की बढ़ सकती है तारीख। Jharkhand के सहायक अध्यापकों पारा शिक्षकों के आकलन परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख बढ़ सकती है। शुक्रवार को Jharkhand एकेडमिक काउंसिल इस पर निर्णय लेगा। इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख सात अक्टूबर ही निर्धारित है, लेकिन आकलन परीक्षा में शामिल होने वाले सभी उनचास हजार सहायक अध्यापकों में से अठारह हजार सहायक अध्यापकों के सर्टिफिकेट की ही अब तक जांच पूरी हो सकी है। जिन सहायक अध्यापकों के सर्टिफिकेट की जांच हुई वही ऑनलाइन आवेदन कर पा रहे हैं, लेकिन अन्य नहीं कर पा रहे। शिक्षा विभाग ने भी कई जिलों को पंद्रह अक्टूबर तक और कुछ को तीस अक्टूबर तक सर्टिफिकेट की जांच पूरी करने का निर्देश दिया है। ऐसे में अगर अक्टूबर महीने तक तारीख नहीं बढ़ी तो कई सहायक अध्यापकों आकलन परीक्षा के लिए आवेदन करने से वंचित हो जा सकते हैं। एकीकृत सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा ने भी सरकार से मांग की है कि वे आवेदन लेने की तारीख बढ़ाई जाए। धन्यवाद।